Why do girls like me get treated like oh बेचारी सांवली है, ओ अल्लाह ने तो ऐसा ही बनाया है। फिर मेरी माँ ने दुनिया का हर टोटका मेरे पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बस तेजाब से मुंह धोना रह गया था। मेरे बचपन में दूध का खर्चा कम और क्रीमों का ज्यादा होता था। जीटी रोड पर कार से मुंह निकालो तो आधी दीवारों पे काले जादू का तोड़ और आधी दीवारों पे काले रंग का शर्तिया इलाज लिखा होता है। And what do they mean by इलाज? ये कोई बीमारी है?
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Podcastic और मैं हूं आपका होस्ट Umar Saleem. दोस्तों आज हमारे साथ मौजूद हैं, मौजूद हैं कि नहीं? हाँ मौजूद हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी लड़की जिनका कसूर ये है कि वो ऐसी सोसाइटी में पैदा हो गई हैं जहां पर डार्क स्किन्ड होना यानी कि सांवला होना एक जुर्म है। तो आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि डेली इनको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप?
बदकिस्मत।
<laughs> नहीं, खुद को बदकिस्मत ऐसे नहीं कहते मैडम, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत हैं आप तो।
खूबसूरती का मेन इंग्रेडिएंट ही मिसिंग हो तो खूबसूरत कहाँ से हो गई मैं? अगर सोसाइटी में मीठे का स्टैंडर्ड ज़्यादा है तो गुड़ वाले चावल कहाँ जाएं?
अब मेरे पास आ जाएं, I love गुड़ वाले चावल।
शर्म करें, शादीशुदा हैं आप।
नहीं नहीं, हम गलत समझ रही, मैं एक्चुअली गुड़ वाले चावलों की बात कर रहा हूँ। I love that. अच्छा ये बताएं कि आप सोसाइटी की इतनी परवाह क्यों करती हैं?
मुआशरे की खैर है भाई, अपने घर वाले ही नहीं जीने देते।
मैं समझा नहीं।
जब मैं पैदा हुई तो हॉस्पिटल में दो चीखें बुलंद हुई, नहीं नहीं।
किन किन की चीखें थी?
पहली पापा की जिन्हें बेटा चाहिए था और दूसरी मामा की जिन्हें गोरा रंग चाहिए था। बेशक तीसरा जेंडर ही क्यों ना पैदा हो जाता।
Oops,
मेरी तो दादी ने ही मेरी माँ का जीना हराम कर दिया था, ये कह के और पियो कोक ते पेप्सियाँ, कुड़ी काली पैदा होगी जे। बस उसी दिन से मेरी माँ ने अपनी ज़िंदगी का मिशन बना लिया कि इसको गोरा करना है। And you know what, motivation के लिए रूम में माइकल जैक्सन की बिफोर एंड आफ्टर वाली पिक्चर फ्रेम करवा के लगाई हुई है।
oh my God, that's so racist.
और मिशन की शुरुआत मेरा नाम नूर रखने से की,
Noor, why?
कि शायद नाम के असर से ही रंग फिर जाए।
लेकिन रंग फिर भी आपका रहा है वही हमारे चाचे नूर वाला ही।
ओ नहीं नहीं, आपके चाचा नूर का तो बहुत ही बेड़ा गर्क है।
<laughs> एक्चुअली हमने उनको इसलिए चौकीदार रखा हुआ है कि रात के अंधेरे के साथ वो कैमोफ्लेज हो जाए और अगर चोर आए तो पीछे जाकर उसको ऐसे दबोच ले। एनीवेज, आप किसी मम्मा के मिशन का जिक्र कर रही थी।
ओ हाँ, फिर मेरी माँ ने दुनिया का हर टोटका मेरे पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बस तेजाब से मुंह धोना रह गया था, बाकी मेरी माँ ने मिट्टी का तेल तक इस्तेमाल करके देख लिया था।
ओह my God, इतना जुल्म तो मैकेनिक पुराने सिलेंसर के साथ भी नहीं करते।
वही तो, मेरे बचपन में दूध का खर्चा कम और क्रीमों का ज़्यादा होता था। लोगों के मामू दुबई से आते हैं तो उनके लिए खिलौने और चॉकलेट्स लेकर आते हैं, मेरे लिए whitening creams, face wash, sun block आया करते थे।
हम्म। ओह, लेकिन देखिए ना, कम से कम आपको इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स यूज़ करने को मिल जाती थी। हम तो सारी उम्र तिब्बत क्रीम लगाकर बड़े हुए हैं।
और सुनो, मेरी अम्मी को लगता है कि जो चीज़ आप खाते हो वैसा ही रंग हो जाता है। चाय तक नहीं पीने देती मुझे। जैसे लड़के घर वालों से छुप के सिगरेट पीते हैं, वैसे मैं चाय पीती हूँ।
ओह, नाइस। वैसे मेरी अम्मी की रिसर्च कहती है कि दूध पीने से रंग गोरा होता है, तो मैंने एक दिन कहा अम्मी अगर दूध पीने से रंग गोरा होता तो चौदह कट्टा इतना काला होता।
आप दूध की बात कर रहे हैं, धूप में निकलना तक अलाउ नहीं मुझे। घर बैठ बैठ के विटामिन डी की कमी हो गई है। घर वालों की बातों से जान छुड़वा के यूनिवर्सिटी जाओ तो वहाँ अलग रोस्टिंग चल रही है।
जैसे कि
तुम्हें देख के लगता नहीं है कि तुम्हारे पास कोई ब्राइट आइडियाज़ होंगे। रात को हमेशा मुस्कुराते हुए रोड क्रॉस किया करो, कहीं गाड़ी ना टक्कर मार दे। तुमसे ज़्यादा तो तुम्हारे साए का रंग साफ है।
तो तुमने टीचर को कंप्लेन नहीं की?
मैंने एचओडी को कंप्लेन की थी कि क्लास मुझे रोस्ट करती है। He said, ओह अच्छा, इसीलिए तुम्हारा रंग ऐसा है। <laughs>
मैडम प्लीज़ रोना बंद करें। सबूर, मैडम के लिए कोला ले आओ।
कोला मत मंगवाइए, मम्मा कहती हैं कोला पी पी के कोला जैसी हो गई हो।
फिर क्या मंगवाऊं? लस्सी मंगवा लूं? <laughs> डोंट माइंड आपकी माशाल्लाह आपकी आईज इतनी खूबसूरत है, आप काजल लगाएंगी और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेंगी।
ऑलरेडी लगाया हुआ है।
<laughs> सबूर मेरे पास ही रहना है। <laughs> अच्छा अच्छा, वो आप बता रही थी कि आपकी जो मदर हैं वो उन्होंने आपके गोरे करने का जो मिशन था उसको फिर कायम रही या कोशिश छोड़ दी?
मेरी अम्मी का आजकल का मिशन है कि मुझे रिश्ते वाली आंटियों के हाथों जलील करवाना।
ओह, ऐसा क्या?
अम्मी को आके कहती, बाजी बड़ी मुश्किल से बहुत अच्छा रिश्ता ढूंढा है, लड़के वाले घर आना चाहते हैं। अम्मी ने कहा हाँ हाँ आज रात ही बुला ले। और मेरी तरफ देख के कहती, मैं तो कहती हूँ दिन में ही बुला ले, ज्यादा बेहतर रहेगा, और इसको लाइट कपड़े ना पहनने देना, मजीद काली लगेगी।
आउच, मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था ऐसी आंटी।
कैसे देती, मेरे बोलने से पहले तो मेरी माँ ने उनकी हाँ में हाँ मिला दी, और जो लड़का दिखा रही थी वो मेरे से भी ज्यादा डार्क था। तो मैंने पूछा ये कैसे अच्छा रिश्ता हुआ? She said बेटी अगर लड़का अमीर हो तो रंग नहीं देखा जाता, लड़के तो सांवले ही अच्छे लगते हैं। ये कैसा डबल स्टैंडर्ड हुआ?
यार you know what I think, you should move on. ये सोसाइटी आपके लिए बनी नहीं है। You should travel more and find your partner जो को आपसे मोहब्बत करे और स्किन कलर से कोई लेना देना ना, उसकी लीस्ट प्रायोरिटी हो।
बस भाई बहुत ट्रैवल कर लिया मैंने। जीटी रोड पर कार से मुंह निकालो तो आधी दीवारों पे काले जादू का तोड़ और आधी दीवारों पे काले रंग का शर्तिया इलाज लिखा होता है। And what do they mean by इलाज? ये कोई बीमारी है? Why do girls like me get treated like, oh बेचारी सांवली है, ओ अल्लाह ने तो ऐसा ही बनाया है, असल खूबसूरती तो इंसान के अंदर होती है, काले रंग में तो कशिश होती है, एंड ब्ला ब्ला। सब झूठ। मैंने मॉडलिंग और एक्टिंग के लिए इतने ऑडिशंस दिए, रिजेक्टेड रिजेक्टेड रिजेक्टेड। उनके लिए स्किल्स नहीं बल्कि स्किन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अवाम भी गोरे रंग को हसीन और सांवले रंग को बदसूरत समझती है।
तो नाज़रीन, ये था आज का Podcastic. आईने चेक करें कि काला रंग सबका फेवरेट होता है until it comes to skin. इस Podcastic का मकसद किसी को हर्ट करना नहीं था, बल्कि उन विक्टिम्स का दर्द दिखाना था जो डेली इस अजाब से गुजरते हैं। हम इंडिया पाकिस्तान वाले अपने कॉम्प्लेक्शन को लेकर कुछ ज़्यादा ही इनसिक्योर हैं और हमारी इस इनसिक्योरिटी का ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनीज भरपूर फ़ायदा उठाती हैं। आए दिन हम एड्स देखते हैं कि लड़के को अंडर कॉन्फिडेंट दिखाया जाता है, उसकी वजह से उसको जॉब नहीं मिलती, उसने क्रीम लगाई और कॉन्फिडेंस मिल गया और जॉब पक्की हो गई। लड़की का रिश्ता नहीं हो रहा था तो उसने फलानी क्रीम लगाई, she became fair और अब उसकी शादी हो गई। Sadly we live in a society जहाँ पर फेयर स्किन होना फ़ख्र, जबकि Dark Skin होना एक गुनाह समझा जाता है। आप इस सोसाइटी में अपना आईक्यू, अपनी इंटेलिजेंस, अपनी क्वालिटीज़ एक पलड़े में रख दें और दूसरे पलड़े में सिर्फ गोरा रंग रख दें तो गोरा रंग भारी पड़ेगा। अफसोस, सद अफसोस। मज़ीद ऐसे कंटेंट के लिए हमें फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले पॉडकास्ट में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
कट।
यार ये एडिटर को बोलना जरा मेरी स्किन को जरा ब्राइट रखा कर यार, पिछली वीडियो में बहुत ज़्यादा डार्क आ रहा था।
सर और गेस्ट को।
नहीं इसकी खैर है।